From an external point P, बाहरी किसी बिंदु P से tangent PA and PB are drawn to a circle. दो टेंजेंट ड्रॉ किए जाते हैं PA and PB, ठीक है, विद centre O, किससे? centre O से। इफ ट्रायंगल PAB, मतलब centre O से अगर देखा जाए तो triangle PAB, PAB triangle is equal to 50 degree angle, sorry not triangle, angle. If angle PAB, PAB is equal to 50 degree, ये कितना दिया है? 50 डिग्री दे रखा है आपको, ठीक है, ध्यान से देख रहे होगे, अगर दिख रहा होगा साफ साफ, 50 डिग्री दिया है। Then find the angle, then find angle AOB, AOB ये एंगल हमें निकालना है। क्या निकालना है बेटा? ये एंगल हमें निकालना है, ठीक है, निकाल लेंगे। बोलिए, इस एंगल को निकाल सकते हैं आराम से, बताइए जल्दी से, आराम से निकाला जा सकता है, कोई समस्या नहीं होगी इसको हमें कैलकुलेट करने में। चलिए, हियर गिवन, गिवन है angle PAB is equal to 50 degree. देखो एक एंगल दिया है हमें PAB जो कि है 50 डिग्री, एंड लिखेंगे सिंस, चूंकि OA, OA क्या है, परपेंडिकुलर होता है हमारा किस पे, AP पे। OA क्या है, OA is a radius, OA क्या है, OA is a radius and OA perpendicular होता है किसी भी टेंजेंट पे, टेंजेंट पे क्या होता है, नॉर्मल होता है, और PA क्या है, टेंजेंट, ठीक है। सो ऑन टेंजेंट आप लिख सकते हैं, on tangent radius is normal. तो क्या होती है, रेडियस नॉर्मल होती है किसी भी टेंजेंट पे। टेंजेंट पे रेडियस क्या होती है, नॉर्मल होती है, यानी कि 90 डिग्री के लिए इक्विवेलेंट होती है। ये किसके इक्विवेलेंट होती है, यहाँ से, यहाँ से लेके यहाँ तक 90 डिग्री के, 90 डिग्री के इक्विवेलेंट होती है, ठीक है। ये बात क्लियर होगी आप सबको। सो एंगल OAP, तो एंगल OAP बराबर होगा किसके, 90 डिग्री के, राइट, 90 डिग्री के होगा। Therefore angle OAB, OAB निकालने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, angle OAP minus angle PAB। OAP कितना, 90 माइनस ये कितना है 50, तो कितना आ गया 40। तो एंगल OAB निकल के आ गया 40 डिग्री।
ये वाला अंदर वाला एंगल कितना निकल के आ गया, 40 डिग्री। देखो ऑप्शंस के लिए तो मैं इसको डायरेक्ट कर सकता था, सॉल्यूशन मुझे करने की जरूरत नहीं थी। अगर मुझे सिर्फ ये ऑब्जेक्टिव की तरह हल करना होता कि मुझे सिर्फ टिक करना है, तो मैं बड़े आसानी से टिक कर देता कि डी इसका सही आंसर है। बहुत आसानी तरीके से मैं इसको आंसर कर सकता था कि D is the correct answer, but हमें सॉल्यूशन भी करना है। तो सॉल्यूशन करने के लिए देखो भैया लाइन लिखनी पड़ेगी आप, और सॉल्यूशन देखो कैसा है कि दिमाग में आपने पता होनी चाहिए चीज़ें कि ये इसके इक्विवेलेंट होता है, ये इसके इक्विवेलेंट होता है, और ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है। ये सारे नियम हैं जो हमने पहले ही आपको बता दिए सारे नियम। तो उन नियमों के अनुसार हम ये बात अपने दिमाग के अनुसार उस बोर्ड पर लिख देते हैं कि भैया, या कॉपी में लिख देते हैं कि ये, ये होता है, ठीक है। चलिए अब ये आ गया आपके पास एक एंगल, देखो ये एक एंगल आ गया। सिमिलरली आप इसको निकाल लेंगे 40 डिग्री, है ना, इसको भी निकाल लेंगे 40 डिग्री। तो आप लिख देंगे similarly, similarly angle O B A, angle O B A is equal to 40 degree. तो एंगल ओ बी ए भी निकाल लेंगे सिमिलरली इसी प्रकार, है ना। क्लियर, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो एंगल लिखेंगे, अब क्या करेंगे देखो angle O A B, sorry हमें क्या निकालना है, अब कहने का मतलब देखो समझो इस चीज को मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए ये वाला एंगल अंदर वाला। आपके पास एक ट्रायंगल फॉर्म हुआ, ठीक है, इन ट्रायंगल आप लिख सकते हैं now in triangle O A B, O A B triangle की हम बात करें तो दो एंगल आपको दिए हैं, कितने आए, 40 और 40। तो तीसरा एंगल बड़े आसानी से निकाल सकते हैं कि नहीं बताओ। दो एंगल आपको पता है तो तीसरा एंगल निकाल सकते हैं कि angle sum property of the triangle is 180 degree. तो एंगल मतलब किसी भी ट्रायंगल के सभी एंगलों का योग किसके बराबर होता है, 180 डिग्री के बराबर होता है, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है, angle A O B, A O B निकालना है, तो जो कि बराबर होगा किसके, 180 degree minus, minus angle, angle O A B minus angle O B A, इन दोनों को माइनस कर देंगे तो ये 180 डिग्री माइनस 40 डिग्री माइनस 40 डिग्री कितना हो गया, 180 degree minus 80 degree, that means 100 degree. तो एंगल ए ओ बी कितना आ गया बेटा, एंगल ए ओ बी आ गया हमारा कितना आंसर, आंसर आ गया हमारे पास 100 डिग्री। तो 100 डिग्री के हिसाब से option number D will be the correct answer. तो ऑप्शन डी हमने पहले ही टिक कर दिया था कि कौन सा उत्तर सही है, और वही हमने देखो प्रूफ भी कर दिया, ठीक है, प्रूफ कर दिया।
तो एक तरीका ये हो गया सॉल्यूशन करने का, एक तरीका आपका ये हो गया सॉल्यूशन करने का। और दूसरा तरीका क्या हो सकता है बताओ, और दूसरा तरीका क्या होगा? देखो ये 50, ये इसमें एक ट्रायंगल ये भी बन रहा है PAB, PAB, तो ये 50, तो ये भी 50 है ना, ये 50 होगा, ये भी 50 होगा, 90 में से माइनस करेंगे, यानी अब ये देखो टोटल 90 है, 90 में से अगर 50 माइनस, मतलब ये अब आप 90 में से 40 माइनस करेंगे तो 50, ये 50, ये 50, ये 50, ये 50, कितना होगा 100, तो ये कितना आएगा 80, ये कितना आएगा 80 आएगा। और इन दोनों एंगलों का योग, इन दोनों आमने सामने जी के एंगलों का योग इज इक्वल टू 180 होता है, ये आप याद रखेंगे। किसके इक्विवेलेंट होता है, 180 के इक्विवेलेंट होता है, ठीक है। चलिए तो ये हमारा देखेंगे आप, ये 180 के इक्विवेलेंट होता है, तो आप सीधे सीधे निकाल देंगे 180 माइनस एट्टी इज इक्वल टू 100। तो ये भी एक पॉसिबिलिटी है, ऐसे भी आप कर सकते हैं। तो इसीलिए इस तरीके से, मतलब इसीलिए नहीं, इसी तरीके से हमारा ये क्वेश्चन हो गया प्रूफ, प्रूफ हो गया, सॉल्यूशन हो गया, आंसर आ गया। बोलो अच्छा था या क्वेश्चन नहीं? आसान क्वेश्चन था, इजी क्वेश्चन था, सिंपल एज that.